सत्यूग दर्शन नित्रेकला केंद्र की नियू ब्रांच की ओपनिंग रमेश नगर में की गई जिसके अंदर बहुत से लोग मौजूद हुए सत्यूग दर्शन के तरश्टी शेशी जी ने बताया कि सत्यूग दर्शन है कैसा नित्य केंद्र जिसके अंदर लोगों को काफी जादा फायदा मिलता है और लोग अलग-अलग प्रकार की क्रियाय और नित्य संगीत सीखते हैं साथ ही साथ स्कूल के प्रिंसिपल ने भी है बताया कि सत्यूग दर्शन एक ऐसा प्लाटफर्म है जो बच्चों को आगे बढ़ाने के लिए बहुत ज्यादा काम करता है और सत्यूग दर्शन से ऐसे बहुत से टैलेंट आगे निकले हैं जिनोंने भारत देश का नाम प्रिंपोर्ट का आज से शुबरम हो चिका है ये कार्यकरम एक जलकी है हर इंसान को जनाने के लिए कि वो किदर जा रहा है पर उसने जाना किदर था इंसानियत अंडूप व्यावार अपनाना था पर मौ माया में उलजकर दूई द्वेश का व्यावार अपना कर अपनी परसंता खो दी अपने परवार जनों की परसंता खो दी और कुल समाज उससे परभावित हो गया और यह परभाव इतना गहरा हुआ कि अधिक तक इंसान अधिकतार इंसान दुराचारीता के परदीख बन गए है सत्युक दर्शन की फीश ही अपने आप में बहुत कम है और फीश के अलाबा हमारा एक माध्यम अपना ऐसा है कि हमारी इतनी प्रांचिस है ओल ओवर इंडिया में कि अगर हम अपनी प्रांचिस का कॉंप्रीशन कराते हैं तो सभी बच्चों को प्लैट्फॉर्म मिलता है जो भी गुण उनके अंदर है वो गुण का अपना प्रदर्शन करते हैं और हम भिन भिन प्रतियोगता आयुजित करते हैं वो प्रतियोगताओं के माध्यम से बच अप्षा लेसा आज आपके ही माध्यम से मैं यह मंच आपको जितनी भी जनता है उस सब तक पहुछाना चाहरा हूं कि हमारी आज ओपनिंग आप में देखी तो ऐसी ही ओपनिंग जैसे आज आपने देखी है तो आने वाले समय में हम समय समय पर ऐसी प्रतियोगताओं इए दो तीन चार ऐसी प्रोग्रामस आयोजित करते हैं जिनमें बच्या अपनी प्रतिवाह का प्रत्रशन कर सकते हैंजासर कि मांग दर्शक के मार्ग दर्शक है जो शत्युक दर्शन ट्रस्ट कारे रत है उनी के मार्ग दर्शन से vist शहरों में संगीत कला केंदर चलते हैं विविन अलग दिशाओं में हमारा सत्युक दर्शन ट्रस्ट कारे रत है Humanity Olympiad हमारा होता है प्रतिवश hitch जिसमें आज का युवा उसमें जुड़ा हुआ है ये जैसे इंग्लिश का साइन्स का उलम्पियाड आयोजे होता है ऐसा ही हमारा Humanity Olympiाड हम कराते हैं जिसकी कोई फीस नहीं है और उसके माद्यम से बहुत सारे युवा इसके अंदर जुड़े हुए इसका उद्धेश नहीं है हमारा उद्धेश है कि जहां पर जरूरत है वहां हम आगे कदम बढ़ाते हैं और उस कदम में आपके सहयोग से अलग अलग लोगों के सहयोग से एक जो माद्यम सत्युगर्शन ट्रस्ट ने चुना है कि संगीत द्वारा हमें एक दिशाने देशन देना है बच्चों को एक अच्छी राहा देनी है उस राहा में हम अगर अपना सहयोग दे सकें यही हमारा उद्धेश है